तो स्वाकत आपके एको नहींट एक्स्मिनेशन की वीडियो में और यहां माले पास है OnePlus Buds Pro जिसका आज हम रिव्यू करने वाले हैं और देखेंगे overall ये Buds कैसे हैं, क्या ये 10,000 रुपे के काबिल है भी या नहीं, क्या ये comfortable है, sound quality कैसी सब कुछ, डीटेल में डिसक्स होगा, तो बैठेर हो, अराम से वीडियो देख लो एंट आपको पूरा क्लिर हो जाएगा, मैं जात रहे हैं निविश करतो, मैं नाम है बीजी सिंग, आप देखेंगे एक्स्मिनेशन, चलिए OnePlus Buds Pro का रिव्यू करते हैं, ओके वीडियो साट करने से पहले, अगर आपके Buds पसंद आता है, और अगर आप इसको लेने का सोच रहे हैं बाद में, तो प्लीज नीचे जो लिंक है, मेरी एफिलेट लिंक है, उस पर जाके बाई कीजिए, थोड़ा सा कमिशन मिलता है, आपको एक रुपया भी एक्स्ट्रा नहीं देना पड़ेगा, चैनल की हेल्प हो जाएग ब्लाक वाले क्लिक है, क्योंकि एक ब्लाक इस लव एंड मैट फिनिच तो मुझे काफी पसंद आती है, इवन जो केस की हिंज है, वो भी काफी सैटिस्वाइंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं, काफी यहां पे डीसेंट आवाज देती है, क्लोशर पे, और जो प्रॉपन म अगर आप इसको खोलते हैं, जो अगर आप एक लाइट वेट है, उर जो ओर आप एक एस्थेटिक है, काफी अच्छा लगता है, अगर आप इसको कान में अगर आप इसको कॉन में डालेंगे जैसे आप नॉर्मली डालते हैं तो आपको काफी एक अच्छा फील देगा और आपके कान पे ऐसे और नहीं लगेगा प्रोट्यूड एडिया मतलब जिसको कहते हैं भार निकला हुआ नहीं लगेगा इसली अनाम से फिट हो जाता है और इस टैम वाला तो काफी आजकल चलन चला हुआ है बेसिकली यह एरपोर्ट्स प्रो की तरह देखते हैं अगर आप ने एरपोर्ट्स प्रो देखें हैं तो वैसा ही उसको ब्लैक में इमेजिन कर लीजिए छोटे मोटे चेंजिस के साथ कुछ डिजाइन चेंजिस के साथ क् तो डेफिनिटली आप इस गराद जा सकते हैं अगर आप बिल्ट हाई स्प्राइर टीम ले रहे हैं अब हम जलते हैं कमफर्ट एंड फिट की तरफ कमफर्ट एंड फिट किसी भी यहां पर बढ़ के लिए काफी इंपॉर्ट है क्योंकि अगर आप कमफर्डबली उसे पहन नहीं सकते हो तो जितनी मर्जी अच्छी साउंड कॉलिटी जितने फीचर तो आप उसको नहीं यूज़ करोगे फॉर्चिनेटली फॉर मी एटलीस कि यहां पर मुझे कमफर्ट बहुत अच्छा लगा यह लाइट वेट हैं जैसे कि मैं आपको पहले पताया था अभी बिल्ट इन डिसाइन में तो मतलब आपको यहां पर कोई इशू नहीं होने वाले इसको लांग टम में पहने के लिए इसका की बासका अच्छा है जो नौइज आइसॉलेशन है वह काफी अची है या कुछ भी मतलब को गाने सुनने लांग टर्म के लिए आप रोड ट्रिप पे जा कुछ भी बहुत एची जीज़ आपके लिए आप एजली इसको चार-पांच गंटे-शे गंटे पहां सकते हैं जो कि इसकी बैटरी लाइफ है बाइदवे बैटरी लाइफ के बारे में बैटरी लाइफ की सेग्मेंट में बात करेंगे जो कि आगे आने वाला तो वीडियो प यहां पर आपको 8.5 comfort मिलता है बट अब नेक्स सेग्मिन में चालते हैं जो कि आज के features देखिए earbuds feature के मामने में आजकर बहुत आगे निकल चुके है और मैं कहूंगा features के बिना earbuds लेना मुझे नहीं लगता किसी के लिए भी सही रहेगा इवन जो normal headphones है अगर आप audio file है तब ही आप headphone को features के बिना consider करेंगे बट यहां पर अगर आपको मतलब एक normal features देखने है तो इसमें काफी अच्छे features मिल जाएंगे बट अगर आप क्या oneplus का phone है तो मतलब यह आपके लिए एक दम सोने पर सोहागे वाला काम करेगा सोने पर सोहागे सोने पर सोहागा वाला काम करेगा जो कि मुझे अभी बताने थी है मैं इसको इन जनरल बताता हूं मैंने इसको oneplus nord के साथ भी यूज किया मैंने इसको samsung के साथ भी यूज किया features में almost equal है oneplus nord में आपको app की जुरूरत नहीं होती है सारा कुछ आपका phone में ह हो जाता है यहां पर अगर आपको samsung में यूज करना है कि है melody नाम का आप आता है थोड़ा सा मलब unstable app है वह काम वहीं करता है आपको features वहीं देखने को मिलते हैं तो features में आपका इसके active noise cancellation है जो कि noise isolation बोला था उसके अलावा noise cancellation या active noise cancellation जिनको नहीं बता मैं जल्दी सा पता द cancel out कर देगा मलब waveform cancel out समय लो कि cancel out कर देगा और उसके बाद आपको बिल्कुल शांती मौक्ष प्राप्त हो जाएगा बिल्कुल ही शांती नहीं होती है of course कुछ ना कुछ आवास आई जाती है जैसे कोई cheek रहा हो या बच्चा रो रहा हो या फिर एकदम कुछ चीज नीचे कर चाहिए वह आ जाती है बट इन शॉट अगर आप बाहर बैठे हैं जहां पर कार्स की अवाद है ट्रक्स की अवाद है आप प्लेन में बैठे हैं जहां पर यह सबसे ज़्यादा काम आता है क्योंगे इंजन बहुत हाई वॉल्यम वहां पर आपको यह प्रॉपर सील आप अवेर हो कि आसपास क्या और वहां जब तक चपल नहीं पड़ेगी तब तक आपको होश नहीं आएगा वट एनिवे यहां पर आपको यह नोई सब्सक्राइब को मिल जाती है साथ में आपको ट्रांस्पेरेंट मोड देखने को मिल जाता है जो कि आप भार की आवास सब्सक्राइब करके सुन सकते हैं तो अगर आपकी ममी आपको बुला रही है आपको मोड ओन करो और सुन लो इस सब्सक्राइब के फ्लाइं चपल रेसीव आप उनकी बात सुन लो ठीक है सुन लेनी से यह बात पर एडिस एनिवे तो यह आपको दो फीचिस मिलते है करेंजरेशन है नचिंग यह वन से काफी ज़्यादा बेटर है मैंने एरपॉर्ट का देखा एड़ थोड़ा बैटर था बटों का प्राइस भी थोड़ा बेटर ही है तो उस मामले में कहूंगा कि इस सेग्मेंट में काफी ज़्यादा अच्छे है यह एक्टिव नोइस द जाएधा touch options भी मिल जाते हैं, जैसे कि अगर आप double squeeze करेंगे, तो आपका pause जाएगा, triple करेंगे, तो next हो जाएगा, इधर से triple करेंगे, तो previous हो जाएगा, एक bird को अगर आप hold करेंगे, तो आपका voice assistant आ सकता है, या फिर आप zen mode में जा सकते हैं, जी हाँ, zen mode भी है, इसके अंदर आप इसमें nature की sounds, tide की sounds, और भी अलग-अलग sounds, महलब concentrate करने के लाप के याँ पे white noise भशती रहेगी, या चिप-चिप-चिप-चिप-चिप-चिप-चिडियां चलती रहेगी, तो fully आपको यहाँ पे वो zen mode देखने को मिल जाएगा, जो कि आप इसमें in-built चला सकते हैं, तो आपको ear bird का fit test भी मिल रहा है, और एक audio ID का feature है, fit test में क्यों होता है, कि basically check करता है, कि जो आपके buds लगें आगे, जो tips लगी है, वो आपके सही अपने size की लगाई है नहीं, मेरे लिए medium वाली चलगी, हो सकता है, आपको small वाली चले, तो वो आपको यह app बता देगा, कि कैसे ह और audio ID test यह है, कि वो आपको कुछ अलग-अलग sound सुनाएगा, आपको yes, no, yes, no, yes, no करके, आपके लिए एक sound signature ready करेगा, हलाकि यह उसके लिए आपको चाहिए बिलकुल शांत environment, तब ही आप जाके यह कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते, तो यह मुझे features बहुत अच्छे मिलता है, चाहिए OnePlus को phone उसकर है, तो ओर आल मतलब यह, आपको यह सारे features देखने को मिलते हैं, जो OnePlus Buds Pro की connectivity है, वो भी काफी अची है, मैं कहूंगा, दस मिटे तो अराम से हो जाता है, मैं यहां पर दो कमरे दूर, बीच में दो walls रहती है, दर्वासा रहता है, उसके बाद मुझे connectivity यहां पर देखने को मिल जाती है, फोन से, काफी अची connectivity है, अफकोर्स आपके phone पर पिडिवेंट करेगा, बट मुझे काफी seamless लगी, call quality decent है, मैं कहूंगा, above average है, मैं यह नहीं कहूंगा, कि best है, अपने class में, या even earphones में, above average है, तो यह था इसकी connectivity और call के बारे में, यहां से अब हम जलते हैं, next thing, जो कि यह battery, देखो, जो battery है, इसकी, जो इसकी charging पर रहती है, case की, वो तो around 30 hours की रहती है, जो कि बहुत जादा है, काफी अच्छा है, और बिना ANC के वो लोग तो claim करते हैं, 7, 8, 9 hours, I don't know, कुछ, मैं आपको दिखा दूँगा, इतना जादा, बट जो मुझे मिला, मैं mostly ANC के साथ ही use करा था, इसको, मुझे 4-5 गंटे देखने को मिले हैं, जो की expected है, वो लोग जो test बताते हैं, वो बिना ANC के बताते हैं, of course, उनको जादा नमबर बताने हैं तो, बट आपको 4-5 गंटे ANC के साथ मिल जाएंगे, और 8-9 गंटे around, बि wireless charging है, जो की आप अपने किसी भी phone पर जाके उसको reverse charging कर सकते हैं, या आपने wireless charging पर रख सकते हैं, बहुत अच्छी बात है, और जो इसका पीछे type C port लगा है, यहां पर, उसमें आपको यहां पर fast charging देखने को मिल जाती है, जो की I think 10 मिनिट में आपको 2 गंटे का charge दे देती ह मैं काऊँगा इस से अच्छी चीज आपको और कहीं देखने को नहीं मिल सकती है, अगर आप कहीं travel कर रहे हो, आपने 10 मिनिट लगाया, 2 गंटे के लिए आप fit, बहुत आप charging से जाओगी नहीं बाहर, सी जी सी बात है, काफी अच्छी battery life है, मुझे बिलकुल कोई problem नहीं response time है, जो कि आप normally किसी भी game में खेल सकते हैं, तो यहाँ पे आपको कोई भी problem नहीं होने वाली है, और और काफी अच्छा battery के लिए भी package मिल रहा है, आप comfortably इसको full day यूज कर सते हैं, multiple days यूज कर सते हैं, without charging क्योंकि केस में भी charging है, अब हम finally चलते हैं sound की तरफ, sound जो की सबसे important part है, आप earbuds उसी के लिए लेते हो, और मैं खुशी-खुशी कह सकता हूँ, मुझे इसकी sound quality बहुत जाद अच्छी लगा, अब इसका sound stage है, बहुत ही wide है, sound stage मिला, आपको अपर ही, छोटे-छोटे instruments से लेकर बड़े-बड़े instruments सब कुछ सुना ही देता है, जो I don't know Mike ने कैसे पकड़ाइए, but कहीं न की वो एक उम्फ नहीं है, बेस में, जो की काफी लोगों को पसंद है, बेस बूस में आपको मिल जाता है, बट उससे थोड़ी मड़ी हो जाती है, बेस ऐसा लगता है कि मला थोड़ी slid हो रही है उपर से बेस, उतनी मिला, clear नहीं है बेस, जैसी कि अगर आप मेरे पास Sony XM4 भी है, मेरे पास PXC 550 था है, मुझे पता है, बेस कहा है, I know, बेस जो एक clean बेस होती है, अब यहां पे वो आपको देखने को नहीं मिलती है, बट एक जो बेसिक बेस है, जो एक आप मैं कहूंगा, above average बेस आपको देखने को मिल जात सकते हैं, even decent day-to-day songs के लिए भी उस कर सकते हैं, unless and until आप bass head नहीं, तो मैं कहूंगा, sound quality इसकी one of the best में से है, इस segment में, क्यूंकि मैंने, I think Galaxy Buds भी ट्राइ की है, मैंने, यह nothing here, जैसे आपको दिखाया है, वो भी ट्राइ किया, और भी मैंने छोटे-छोटे भी ट्राइ की है, मैं पर बड़े headphones भी है, मैं कहूंगा, उस हिसाब से AirPods Pro मेंने ट्राइ की है, by the way, मुझे नहीं लगा कि कहीं ना कहीं कोई आपको problem देखने को मिल रही है, overall मैं कहूंगा, बहुत अच्छी sound है, यहाँ पे, comparable है AirPods Pro से, हलाग कि थोड़े से better है, उनकी base थोड़ी clean है, और soundstage और जादा wide है, आपको specially high-end में वहाँ पे दिखता है AirPods में कि वो, जो high-end instruments यहाँ पे बनते है, high-end पे treble type रहता है, जो काफी high रहता है, अब मैं इसको किसी audio file के perspective से नहीं बता सकता है, मैं इतना qualified नहीं हूँ, मैं आपको एक as a normal user, जो day-to-day life में गाने सुनता है, यार podcast सुनता उसके आप से बता रहा, और उस मामले में, I think, one of the best है यह, तो मैं कहूंगा, अगर आप बहुत ही pity नहीं है, अपने sound के बारे में, यानि कि आप audio file नहीं है, जो कि वैसे होगे, तो आप यह preview नहीं देख नहीं होंगे, या फिर आपके पास, आपको, मतलब, बेस, मतलब, व आपको यह लेना चाहिए, अगर आप, especially oneplus user हैं, और आपका budget है, तो, अगर आप 10,000 खर्चने जाते हैं, अगर आपके पैसा है, दरसाहर खर्चने का आप oneplus के owner है, तो definitely ले लीजिए, मैं कहूंगा, कि उनके ecosystem बनाना का जो यह planner काफी अच्छा जल रहा है, oneplus के साथ यह ब no doubt, यह काफी अच्छा आपके लिए रहेगा, soundstage अच्छा है, features अच्छे है, battery life अच्छी है, build अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, 10,000 के budget के लिए, I would say, one of the best यहाँ पर आपको मिल जाएगा, अगर आप oneplus की user नहीं है, थोड़े से features का आप देख ले न, but sound के लिए अगर the best इस segment में, अगर आपको discount में मिल रहा है, तो और भी अच्छा है, आप ले सकते हैं, तो बस यह ज़िए इस वीडियो में, I hope आपको वीडियो पसंद है, और आपको पस लिए हो कि oneplus buds pro आपको लेने चाहिए, या नहीं, अगर आपको वीडियो पसंद है, तो like करने वीडि का, उसका gaming देखना तो यह रहा, यह रहे मेरे दो चैनल, जहांपे आपको shots और नॉर्मल वीडियो देखने को मिल जाएंगी, तो जाके देख लो, subscribe करो, और मैं बताओ सब अपनी अगली वीडियो में, तब तक रे, take care, bye-bye.